अयोध्या में आप राम मंदिर देखते रह गए। बाबरी मस्जिद को हटाने के बाद इस मस्जिद को मुसल्मान के लिए तैयार किया जा रहा है तो चलिए देखते हैं इस मस्जिद की कुछ खास बातें जो इसे दुनिया का आठवा अजूबा तक बना सकती है। कमेटी के अध्यक्ष मुंबई स्थित बीजे पी नेता हाजी अराफात शेख ने कहा कि अयोध्या में बनने वाली नई मस्जिद भारत में सबसे बड़ी होगी। राम मंदिर मामले में सुप्रीम कोर्ट के निर्ने के बाद फाइव एकट जमीन यूपी सरकार की तरफ से मस्जिद के लिए जगह दी गई थी। जो कि अपने निर्मान से पहले ही चर्चा की विशय बनी हुई है। दोस्तों इस मस्जिद में कोई आम ऐसे वैसे इमाम नहीं बलकि मक्का से बुलाए हुए इमाम नमाज पढ़ेंगे। पहली अबादत मक्का के इमाम या इमाम हरम अब्दुलरह्मान अलसुदैस की तरफ से की जाएगी। मक्का के इमाम के साथ साथ अरब देशों के बड़े नामी मुस्लिम हस्तियों को भी नियुता दिया जाएगा। किसी देश में ऐसा पहली बार होगा जब मक्का मदीना जैसे मुसल्मान के लिए पवित्र स्थल से इमाम आकर नमाज अदा करेंगे ताज महल से भी ज्यादा खूबसूरत होगा ये मस्जिद दोस्तों जब ताज महल तयार हो गया था तब शाह जहां ने उसे बनाने वाले मसदूरों के हाथ काट डाले थे यह सोचकर कि ताज महल से भी खूबसूरत इमारत पूरे विश्व में कहीं और नहीं होनी चाहिए हालांकि शाह जहां का यह डर अब असलियत में बदलने वाला है क्योंकि अयोध्या में बन रहे मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह मस्जिद को ताज महल से भी सुन्दर बनाने की बात कही गई है नमबर चार दवा और दुआ का केंद्र होगी अयोध्या की मस्जिद पूरे मस्जिद परिसर में चिकित्सा, शैक्षिक और सामाजिक सुविधाएं भी होगी इस मस्जिद के अलावा परिसर में एक 500 बेड़ वाला कैंसर अस्पताल, स्कूल और लॉग कॉलिज, एक संग्रहाले और एक पुस्तकाले और एक पूरी तरह से शाकाहारी रसोई घर भी होगा जहां लोगों को मुफ्त भोजन दिया जाएगा नमबर पांच मस्जिद में होगी सबसे बड़ी कुरान दोस्तों, यह मस्जिद देश का सबसे बड़ा मस्जिद तो होगा ही साथ में इसमें देश का सबसे बड़ा कुरान भी मिलेगा इस मस्जिद में दुनिया की सबसे बड़ी कुरान भी होगी जो 21 फीट उंची और 36 फीट चौड़ी होगी और खास बात ये है कि इस कुरान का रंग भगवा होगा जिसे हिंदू और मुसल्मान दोनों ही मानते हैं मुसल्मान इसे सूफी संथ चिष्टी का रंग कहते हैं नमबर च्छा मस्जिद की हर इंट होगी खास अयोध्या में प्रस्तावित मुहम्मद बिन अब्दुल्ला मस्जिद में लगने वाली हर इंट बेहद खास है पहली इंट पर मस्जिद के नाम के साथ कुरान की आयतें लिखी होंगी वही मुसलिम धर्म के जो भी व्यक्ति इस दुनिया से अल्लाह ताला को प्यार हो चुके होंगे उनके परिवार को इन इटों पर उनका नाम दर्ज करने की सुविधा दी जाएगी